कि कोट क्या है किसी कस्टेडी के लिया आती है तो पी एम एले कानून ऐसा है उसमें कस्टेडी मिल जाती है लेकिन कोट के सवालों का जवाब नहीं था दिनेस अरोडा और अमित अरोडा के स्टेट्मेंट्स को जो इन्होंने आधार बनाया यह दिनेस अरोडा जो माने संजे स्टेट्मेट में लिखा है कि जैक्या ळविया संजे सींग को आपने को पैसा दिया वाला 9 निह भर तो ऐसी क्या बात हुई कि आज बो बदल गया स्टेट्मेंट बात हुई एक अगस्थ को बेल यह बना अप्रूवर और अप्रूवर बनने के बाद 14 अगस्त को यह स्टेट्मेंट देता है उस पे क्यों कोई ट्रस्ट करेगा वो नेचुरल सी बात है किसी का तुम कान फाड़ोगे किसी का दाथ तोड़ोगे किसी की परिवार को धंकी दोगे आप इस सर्थ पर कि बाइट तुमको तभी छोड़ेगे जब इन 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 बेक्तियों का नाम लोगे तो संजे सिंग का छोड़ो वो तो मोदी का नाम ले ले कितने करोड़ पहे तो एडि से पूचो बहिए यह को ये तो मेरे एसाब से हवाब आई है मुझे नाले की इसको हवा हवाई है, एक नए धेले की रिकवरी नहीं, एक नए धेले का ट्रेस नहीं, एक नए धेले का एविडिन्स नहीं, तो कौन किसकी पैसा? अब आकर कारवाई की गई, इस पे बचाओ पक्स का भी सवाल था, पोट का भी सवाल था, उसके बारे में एक एक्स्प्रेजिशन दिया, कि भी उन्हें धंकी दी गई थी कि बहुत सारे इंफ्लेंसल लोग हैं, उनका किसी का नाम ना ले, तरीक क्या मामला है, किस होज़े से आपको लग रहा है कि इस देश में इंफ्लेंसल संजे सिंग और सुमनात बारती हो सकते हैं, इस देश में इंफ्लेंसल वो होगा, जिसके हाथ में आज एडी है, सीबी आई है, वो इंफ्लेंसल हैं, वो पावर लगा रहे हैं, जो लगा रहे हैं, कि तु इनका नाम ले, त इनका नाम ले तो एडी के सारे आर्गुमेंट्स ध्वस्त हैं पांस दिन वेट करो सब काम हो जाएगा पूछा गया कि आपने को संजे सिंग को पैसा दिया तो का नो ने भर यह उन्रिकॉड है कि नो ने भर तो वह स्टेटमेंट का मानता नहीं है लेकिन यह क्यूज्ड टर पास की गई एक करोड और दो करोड टूटल पीन करोड की भी की गई जो मुबाइल है वह तीज किया गया उतको डेटा का निकालना है आगे चलकर कि तो मानने नहीं ने पूछा यह बात कि जब फोन तो आपके पास है तो डेटा क्या निकालना है उनके लिए संजे सिंग की कर्षडी के यह आपको इसका जवाब नहीं तो इस सभी बाते ऑन रिकॉर्ड है और वो कहरें कि हमने सीडियार लिया है और मैं आपको बता दूं सीडियार एक मोबाइल टावर का होता है उस मोबाइल टावर के इर्दगिर्धी वह विक्ति होगा तो संजे सिंग के घर के बगल में मनोज यह तिवारी का भी घर है तो क्या तिवारी से मिलने का था बाद में तो यह तो सिवे बताएगी एडी बताएगी तो आज एडी के पास किसी भी सवाल का जबाब नहीं था आज यह बहुत दुखद है कि उस सक्स को यह प्रताड़ित करने का अपरत्त कर रहे हैं जो कि इस देश के अंदर कमजोर की आवाज देश के जंजन की आवाज पारलेमेंट में उठाया और मोदी जी को मजबूर किया कई बाद पहले सदन से निकाला और आज जेल भेजा ल अरे यह पहले प्रूव तो कर लें इनके पास कोई सबूत नहीं है धेलेवर का सबूत नहीं है एक पैसे का ट्रेल नहीं है यह सब हवा हवाई है पूरा केस यह इसलिए क्या जा रहा है चुकि एक बेक्ति है इस देश के अंदर जिससे मानने मोदी जी को डर लगता है उसक अब राया साब जो चाहे करें लेकिन देश की दिमोक्रिसी देश का प्रजातंत्र देश का संभधान देश का कोट इस बात का फैसला करेगा की सच हो सच हो और नय हो इस देश के मतर्व कानून को ताक पर रख करके कारवाई की गई आज ये कोट में बताया गया कि ड्यू प्रॉसेस अफ लॉग को फॉल्व नहीं किया ना कोई नोटिस भेजा ना कोई समन भेजा एक बैग जाकर के किसी की घर में आप उसको अरेस कर लेते हो इस बात को आज कोट में रखा गय और कोट ने इसका संग्यान भी लिए बहुत दुरुभाग के हैं किस प्रकार की हरकतें मोदी सरकार अपने राज़नितिक प्रसेशन के खिलाफ ले रही है हतासा की इस्तिति है निरासा की इस्तिति है ये दिनेश औरोडा का स्टेट्मेंट कई उबार हो चुका एक भी बार इनफाक्ट ये ओन रिकॉर्ड है आज संग्य जी ने कोट के अंदर भी ये बात कही कि कभी भी उनका नाम नहीं आया और एक अगस्त को जब उसको बेल मिल जाता है तो चौदा अगस्त को वो नाम लेता है जब वो अप्रूवर बन जाता है तो नाम लेता है तो पहला जो कोई एक यूज़ है आपका उसके स्टेट्मेंट कितनी महत्ता है ये महानिय उच्छतम नाले भी देख रहा है और महानिय नाले ने भी आज देखा ये वो सक्स है संजे सिंग जिसने की आख में आख डाल करके मोदी जी के बात की मनिपूर पे जब सवाल पूछा तो संजे सिंग ने पूछा दिली की जनता के हक को जब मारा गया तो संजे सिंग ने सवाल पूछा